निधि और प्रीति दोनों सगी बहनें थीं। पिता की मौत के बाद दोनों बहनें एक फैक्ट्री में काम करके घर चलाने लगी। उनका एक छोटा भाई भी था, अर्जुन, जो कि अभी सोलह साल का था। वो दोनों दिन रात मेहनत कर उसकी पढ़ाई का खर्च उठाती थी। कुछ समय बाद उन दोनों के लिए एक ही परिवार के दो भाइयों का रिश्ता आया तो उनकी माँ को घर बार ठीक लगा, इसलिए उसने दोनों की शादी एक ही परिवार में तय कर दी। देख अर्जुन, तू बिल्कुल भी चिंता मत करना। ये मत सोचना कि हम दोनों बहनें चली जाएँगी तो तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा कौन उठाएगा। हाँ और हमने अपने पतियों से पहले ही बात कर ली है कि हम शादी के बाद भी नौकरी करेंगे, इसलिए तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा हम तुम्हारी शादी के बाद भी उठाते रहेंगे। और जब तक तुम अच्छी नौकरी पर नहीं लग जाते, हम तुम्हारे खर्चे उठाते रहेंगे। ये बात सुनकर अर्जुन बहुत खुश होता है और अपनी दोनों बहनों के गले लग जाता है।
बहनें हो तो तुम दोनों जैसी। देखना दीदी, मैं पढ़ लिख कर बहुत बड़ा आदमी बन जाऊँगा।
कुछ दिनों बाद वो दोनों बहनें शादी के बाद अपने ससुराल आ जाती हैं और वो दोनों शादी के बाद भी फैक्ट्री में काम करती। दोनों ही बहनें अपनी कमाई का कुछ हिस्सा अपने मायके भेजती और कुछ पैसे जमा भी करके रखती, ताकि उनके भाई को जब भी पैसे की ज़रूरत हो तो वो उसकी मदद कर सके। एक रोज। प्रीति अभी अभी अर्जुन का फ़ोन आया था, उसका एमबीए पूरा हो गया है, अब वो भी जल्दी से अच्छी नौकरी पर लग जाएगा। ये तो बड़ी अच्छी बात है निधि, फिर तो हम कल ही चलते हैं उससे मिलने, फैक्ट्री के बाद उसका मुँह मीठा करवाने। हाँ और साथ में उसके लिए कुछ नई शर्ट भी ले चलेंगे, ऑफ़िस जाने के लिए उसे भी तो नए कपड़े चाहिए होंगे।
चलो अच्छा अब साले साहब की नौकरी लग गई तो तुम दोनों का बोझ थोड़ा हल्का होगा।
अगले दिन दोनों बहनें अपने भाई से मिलने जाती हैं और उसे ढेर सारी मुबारकबाद देती हैं। वाह भाई, तूने तो कमाल ही कर दिया, कितनी बड़ी कंपनी है, तनख्वाह कितनी बताइए?
पूरे पचास हज़ार रुपए दीदी।
<gasps> क्या पचास हज़ार? जितना हम दोनों मिलकर भी नहीं कमा पाती। वाह अर्जुन, हम तेरे लिए बड़े खुश हैं। दोनों बहनें अपने भाई की कामयाबी पर बड़ी खुश थीं। अगले दिन से अर्जुन भी अपनी बहनों के दिए हुए नए कपड़े लेकर काम पर चला जाता है। ऐसे कुछ दिन बीतते हैं। अर्जुन के लिए एक बड़े घर की लड़की का रिश्ता आता है। बेटी, जिस कंपनी में अर्जुन काम करता है, वहाँ के मालिक की बेटी को हमारे अर्जुन से प्यार हो गया है और वो इससे शादी करना चाहती है। हम कल ही जा रहे हैं रिश्ते की बात पक्की करने। तुम दोनों भी समय पर आ जाना। वाह माँ, ये तो बड़ी अच्छी बात है। ठीक है, हम आ जाएँगे। अगले दिन ही वो सभी सेठ के घर चले जाते हैं, जहाँ उनकी कोठी के बाहर बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी थी। अंदर जाकर रिश्ते की बात पक्की होती है। फिर अर्जुन की माँ और बहनें होने वाली भाभी सुनैना के सर पर चुन्नी उड़ाकर और शगुन देकर रिश्ते की बात पक्की कर देते हैं।
सुनैना दिखने में जितनी सुंदर थी, उतनी ही घमंडी भी थी। अपनी दोनों नंदों से उसने कुछ खास बातचीत नहीं की। रिश्ता पक्का करके वो सब चले जाते हैं। फिर निधि अपनी माँ से, माँ, आपके लिए एक और खुशखबरी है। हम दोनों बहनें माँ बनने वाले हैं। अरे वाह, ये तो सचमुच बड़ी ही खुशखबरी है। घर में एक साथ इतनी खुशियाँ। अब से तुम ना नौकरी मत करना। अब अर्जुन कमाने लगा है और उसके ससुर जी उसको एक बड़ा सा फ्लैट गिफ्ट करने वाले हैं शादी पर। अब तुम दोनों बहनें यहाँ की चिंता छोड़ दो और अपने परिवार को बढ़ाने पर ध्यान दो। ये सुनकर दोनों बहनें बड़ी खुश होती हैं। कुछ समय बाद अर्जुन की भी शादी हो जाती है। ऐसे ही सब अपनी अपनी गृहस्थी में व्यस्त हो जाते हैं। फिर नौ महीने बाद निधि एक बेटे और प्रीति एक बेटी को जन्म देती है। फिर जब वो कुछ महीने के हो जाते हैं तो दोनों बहनें अपने बच्चों के साथ अपने मायके जाती हैं।
अरे आजा मेरा प्यारा बच्चा, दोनों कितने प्यारे हैं। मामू देखो तुम्हारे लिए कितने सुंदर सुंदर खिलौने लाए हैं।
फिर दोनों बहनें अपने बच्चों को वहीं सोफे पर लिटा देती हैं। ये देख उनकी भाभी सुनैना गुस्से में उनसे बोलती है, अरे दीदी, आप इतनी बड़ी हो, आप में इतनी समझ तो होनी चाहिए ना कि बच्चों को इतने महँगे सोफे पर नहीं लिटाते। कहीं इन्होंने सोफे गंदे कर दिए तो? इन्हें अंदर बिस्तर पर लिटा दो, वो भी नीचे पन्नी बिछाकर।
ये तुम क्या कह रही हो सुनैना? इन बच्चों से तो घर में कितनी रौनक आ गई है।
ये तुम्हें रौनक दिखाई दे रही है, जब से आए रोए जा रहे हैं बस, शोर करके दिमाग खराब कर दिया है। कोई बात नहीं भाभी, हम अभी इन्हें चुप करवा देते हैं। फिर दोनों बहनें अपने अपने बच्चे उठाकर अपनी माँ के कमरे में चली जाती हैं। कुछ देर बाद नौकर उनके लिए खाना भी उनकी माँ के कमरे में देकर ही चला जाता है। ये देख दोनों बहनों को बड़ा अजीब लगता है कि उनकी भाभी ने उनसे ठीक से बात भी नहीं की और ना ही उनके साथ खाना खाया। ऐसे ही सारा दिन बीत गया। उन्होंने उन दोनों बहनों का बिस्तर भी उनकी माँ के कमरे में ही लगवा दिया। जैसे तैसे उन दोनों बहनों ने वो रात काटी और अगली सुबह ही अपने ससुराल जाने के लिए तैयार हो गई। उनके भाई ने उनके रोकने के बजाय उल्टा उनसे पूछा,
और अच्छा लगा ना यहाँ आकर दीदी? देखो कितना बड़ा घर है, नौकर चाकर है, किसी चीज़ की कमी नहीं है।
तुम भी कैसी बातें करते हो अर्जुन? इन दोनों ने आज तक ऐसा घर सपने में भी नहीं देखा होगा और ना ही ऐसा खाना खाया होगा। वैसे दीदी, अर्जुन के पास आपके लिए गिफ्ट है।
दीदी आप दोनों ने पढ़ाई के समय आर्थिक तौर पर मेरी मदद की है। ये लीजिए ये आपके पैसे, आप दोनों के काम आ जाएँगे।
उन दोनों बहनों को ऐसा लगा जैसे उनका वो छोटा भाई अब बहुत अमीर हो गया है और उन पर अपने पैसों का रौब झाड़ रहा है। दोनों बहनें वो पैसे लेने से मना करती हैं, लेकिन अर्जुन उन्हें ज़बरदस्ती वो पैसे पकड़ा देता है। दोनों बहनें चुपचाप घर आ जाती हैं। कुछ दिन बाद।
अरे निधि, तुमने सुना तुम्हारा भाई अर्जुन खुद की फैक्ट्री खोलने जा रहा है। अब तो सचमुच वो बहुत बड़ा आदमी बन गया भाई।
हाँ पैसों से तो वो बहुत अमीर हो गया है।
ऐसे ही समय बीतता है और एक रोज निधि के पति सुधीर की अचानक हार्ट अटैक आने से मौत हो जाती है। अपने बेटे की आगे की पढ़ाई के लिए निधि एक फैक्ट्री में नौकरी करने लगती है और पीछे से प्रीति अपनी बेटी के साथ साथ उसके बेटे का भी ध्यान रखती है। एक रोज निधि की फैक्ट्री में मालिक की पत्नी का जन्मदिन होने की वजह से सबको मुफ़्त में राशन बांटा जा रहा था और निधि भी लाइन में लगी हुई थी। निधि ये बात नहीं जानती थी कि वो अपने भाई की फैक्ट्री में काम कर रही थी और गुस्से में वहाँ से जाने लगी। अर्जुन उसके पीछे गया और उससे बोला,
निधि दीदी, आप यहाँ नौकरी करती हैं? आपने कभी बताया नहीं?
अर्जुन, तुम बहुत बड़े आदमी बन गए हो, बहुत अमीर हो गए हो, इसलिए तो तुझे अपनी गरीब बहन दिखाई नहीं दी। खैर, कोई बात नहीं, अब तू अपने अमीर ससुराल वालों के पास ही जा और उनके साथ खुशी खुशी रह और हम गरीब बहनों को हमारे हाल पर ही छोड़ दे। ये कहकर निधि वहाँ से चली जाती है, लेकिन अर्जुन की आँखों से वो दृश्य जा ही नहीं रहा था कि उसकी बड़ी बहन अपने दोनों हाथ फैलाए उसके सामने खड़ी थी। वो जल्दी से अपनी चेकबुक निकालता है कि तभी उसकी पत्नी सुनैना वहाँ जाती है। क्या हुआ अर्जुन? किसी की पेमेंट करनी है क्या?
नहीं, ये पैसे मैं अपनी बहन को देना चाहता हूँ।
ओ अच्छा तो ये बात है। इसका मतलब तुम हमेशा मेरी पीठ पीछे अपनी बहनों की मदद करते हो।
जैसा तुम्हारे दिमाग में चल रहा है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरी दोनों बहनें बड़ी ही स्वाभिमानी है। इतनी गरीब होने के बाद भी उन्होंने मुझसे मदद नहीं मांगी। मैं ही स्वार्थी निकला, जो अपनी दोनों बहनों के दुख को नहीं देख पाया। मेरी बहनें जिन्होंने मुझे पढ़ाने के लिए कितने दुख सहे, मेहनत करके मुझे पढ़ाया लिखाया, मुझे इस काबिल बनाया, और अब जब मेरी बारी आई कुछ करने की तो मैंने उनसे मुँह मोड़ लिया।
देखो, अगर तुमने अपनी बहनों की मदद की या उनसे बात करने की कोशिश भी की तो फिर मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊँगी।
तुम्हें जो सही लगे तुम कर सकती हो, लेकिन मैं अपनी बहनों का साथ नहीं छोड़ सकता। उन्होंने जो मेरे लिए किया है ना, वो तुम सोच भी नहीं सकती।
मत भूलो अर्जुन, तुम मेरे डैड के दिए हुए घर में रहते हो।
देखा, तुमने कैसे मुझे अपने मकान का ताना दे दिया, लेकिन मेरी बहनों ने आज तक मुझे पढ़ाने का ताना नहीं दिया। अब मैं वही करूँगा जो मुझे ठीक लगता है।
ये कहकर अर्जुन अपनी दोनों बहनों के पास जाता है और उनसे माफ़ी माँगता है। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, यही हमारे लिए काफ़ी है। अब तुम जाओ और अपनी पत्नी से हमारे पीछे लड़ाई मत करो। उनकी ये बात अपने पति के पीछे पीछे आई सुनैना भी सुन लेती है। आप दोनों सचमुच बहुत अच्छी हैं। अब से हम दोनों मिलकर आपका साथ देंगे। अब वो सभी एक साथ बड़े प्यार से रहते हैं और खुशी खुशी जीवन व्यतीत करते हैं। पायल और अनुष्का दोनों बहनें थीं। उनका जन्म एक गरीब परिवार में हुआ था। पायल जहाँ सांवले रंग की थी तो वहीं अनुष्का दिखने में बेहद ही खूबसूरत थी। दोनों बहनें जवान हुई। अनुष्का तेज तर्रार, मॉडर्न और सुंदर लड़की थी। इसलिए अमीर घर के लड़के ने उसे पसंद कर लिया।
तो वही पायल की शादी एक गरीब परिवार में हो गई। पायल ढेरों अरमान मन में संजोए अपने ससुराल आई, लेकिन ईंट गारे से बना ढांचा ही अब उसका घर था। ये देख उसकी आँखें भर आईं, लेकिन इसी को अपनी किस्मत मानकर उसने चुपचाप स्वीकार कर लिया। उधर अनुष्का अपने बड़े अमीर ससुराल में आकर बहुत खुश थी। एक रोज जब पायल बाज़ार में सब्ज़ी लेने पैदल जा रही थी तो अचानक गाड़ी में जाती हुई उसकी बहन अनुष्का की नज़र उस पर गई। वो गाड़ी से उतर कर बोली, अरे दीदी, आप कहाँ जा रही हो? सब्ज़ी लेने आई थी अनुष्का। खैर, ये बता तू कैसी है और यहाँ कैसे? मैं भी ठीक हूँ। वो जो राधा कृष्ण मंदिर के सामने वाली कोठी है ना, वो विनय ने खरीद ली है। अब हम यहीं शिफ्ट हो गए। और अभी मैं विनय के साथ मूवी जा रही थी तो आप पर नज़र गई। तो सोचा आपसे मिल लूँ। वो क्या है ना, हम अमीर लोगों के पास ये सब सब्ज़ी वब्जी लेने का टाइम ही नहीं होता ना। ये काम तो मेरे घर के नौकर करते हैं। मैं तो बहुत मज़े में हूँ। अच्छा मैं चलती हूँ, मुझे लेट हो रहा है। वैसे आप कहाँ रहती हैं? अब त्रिलोकपुरी गाँव, वहीं बस्ती में मेरा घर है। अच्छा खैर, मैं किसी दिन फुर्सत में आपसे मिलने आऊँगी, फिर ढेर सारी बातें करेंगे। ओके, बाय। ये कहकर अनुष्का अपने रास्ते निकल गई। ऐसे ही समय बीत गया। एक रोज पायल अपने पति उमेश से बोली, सुनिए जी, अपने घर में ना प्लस्तर करवा लो, दीवार की दरारों से मच्छर घुसाते हैं।
बस कुछ दिन और गुजारा कर लो। अब रिक्शा चलाने के साथ साथ पढ़ाई भी कर रहा हूँ। भगवान ने चाहा तो जल्दी अच्छी नौकरी भी मिल जाएगी।
ऐसे ही समय बीता। एक रोज अनुष्का पायल के घर आई। शॉर्ट ड्रेस, आँखों में चश्मा, हाई हील और हाथ में ढेर सारे गिफ्ट्स लेकर जब वो अपनी कार से उतरी तो सभी आस पड़ोस के लोग उसे देखते रहे। यहाँ तक कि उसकी खुद की बहन पायल भी उसे पहचान नहीं पाई। अरे अनुष्का तू? बाप रे, तेरा तो स्टाइल ही बदल गया। अब क्या करे दीदी, अमीरों का तो यही लाइफस्टाइल होता है। अच्छा अब क्या यहाँ दरवाजे पर ही बातें करोगी? चलो अब मुझे अंदर आने दो, मैं भी तो देखूँ तुम्हारे महल को। अनुष्का उसके घर के अंदर आती है तो चारों ओर से उसकी ईंट की चार दीवारी को ही देखती रह जाती है। फिर पायल के हाथों में तरह तरह की मिठाइयों के डिब्बे और ढेर सारे गिफ्ट देती है। फिर कुछ देर बाद पायल पानी लेकर आई। उसकी सांस फूली हुई थी। दीदी, कहाँ चली गई थी पानी लेने? आपकी सांस फूली हुई है। गली के बाहर जो सरकारी नल है ना, वहीं से लाई हूँ। सरकारी नल से? ना बाबा ना, मैं नहीं पीऊँगी, कहीं मेरा पेट खराब हो गया तो। अच्छा वैसे यहाँ अजीब सी बदबू क्यों आ रही है? वो मैंने सुबह लिपाई की थी ना, तो थोड़ी गोबर और मिट्टी की महक तो आएगी ही। यू गोबर, छी! मेरे घर में तो ग्रेनाइट पत्थर लगा हुआ है, वो भी महँगे वाला। अच्छा मैं चलती हूँ। अनुष्का, तू पहली बार अपनी बहन के ससुराल आई है, चाय तो पीकर जा। चाय? अब इस गोबर वाले घर में कुछ भी पीने की इच्छा नहीं हो रही। नहीं नहीं, रहने दो दीदी, मैंने चाय पीना छोड़ दिया। अब तो मैं सिर्फ़ केसर पिस्ते वाले दूध ही पीती हूँ। अच्छा मैं आपको ना, मेरे यहाँ संडे पार्टी भी है, उसका इनविटेशन देने आई थी, आपको आना है, ओके? इसी बहाने आप मेरा ससुराल भी देख लोगी। ये कहकर अनुष्का वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद पायल वो डब्बे खोलती है तो उसमें बहुत सारा खाने का सामान था।
अब वो परेशान थी कि जब वो अनुष्का के घर जाएगी तो क्या लेकर जाएगी। शाम को उमेश घर आया तो वो बोला,
पायल, अमीरों और गरीबों के लाइफस्टाइल में बहुत फ़र्क होता है और वो अमीर है और हम गरीब, उनके जैसी हैसियत नहीं है हमारी।
ऐसे ही दिन बीत गए। पायल को चिंता सताने लगी कि वो अनुष्का के यहाँ क्या लेकर जाएगी। फिर उसे ख्याल आया कि अनुष्का को उसके हाथ के आटे के लड्डू बेहद पसंद है। वो जल्दी से आटे के लड्डू बना लेती है और फिर अगले दिन उन्हें लेकर अनुष्का के घर पहुँच जाती है, जहाँ वो देखती है कि अनुष्का अपने शीश महल जैसे घर में आराम से बड़े से सोफे पर बैठी है। उसकी ठाट बाट देखकर पायल हैरान रह गई। पायल ने अनुष्का को पुकारा। अनुष्का ने उसकी ओर देखा तो वो गुस्से से भड़क गई। ओफो दीदी, मैं जानती हूँ कि तुम गरीब हो, लेकिन कम से कम तुम्हें इतना तो पता होना चाहिए कि अमीर लोगों के घर कैसे बनकर जाना चाहिए। अरे कम से कम एक जोड़ी नए कपड़े ही खरीद लेती। तुमसे अच्छी तो हमारी एक काम वाली लग रही है। तभी वहाँ अनुष्का के ससुराल वाले भी आ गए। अनुष्का, मैं तुम्हारे लिए अपने हाथों से आटे के लड्डू बनाकर लेकर आई थी। पहले बात अलग थी दीदी, अब मैं अमीर खानदान में आ गई हूँ। जाओ यहाँ से। अब मेरे यहाँ तभी आना जब तुम्हारा ये गरीबी वाला लाइफस्टाइल बदल जाए। बहू, क्या ज़रूरत थी गरीब लोगों को पार्टी में बुलाने की?
अनुष्का, तुम तो इनके यहाँ कितना कुछ लेकर गई थी और ये बेकार से लड्डू लेकर आई हैं।
अपनी बेइज्जती देखकर पायल रोते हुए वहाँ से चली जाती है। ऐसे ही तीन साल बीत गए। दोनों बहनों की डिलीवरी होने वाली थी। पायल को उमेश जल्दी से पास के सरकारी अस्पताल में ले जाता है तो वहीं दूसरी तरफ़ अनुष्का को विनय एक महँगे प्राइवेट अस्पताल में ले जाने लगता है। लेकिन प्राइवेट अस्पताल थोड़ा दूर होता है और वो वहाँ तक नहीं जा पाते, इसलिए वो भी अपनी पत्नी को सरकारी अस्पताल में ही ले जाता है। कुछ देर बाद डॉक्टर पायल से कहते हैं,
मुबारक हो आपको दो जुड़वा बेटे हुए हैं।
ये सुनकर पायल और उमेश बहुत खुश हुए, लेकिन तभी दूसरे कमरे से किसी के रोने की आवाज़ आई। पायल ने पर्दा हटाकर देखा तो सामने बिस्तर पर अनुष्का बेहोश थी और विनय और उसकी माँ आपस में बातें कर रहे थे।
माँ, जब अनुष्का होश में आएगी और अपने बच्चे के बारे में पूछेगी तो मैं उसे क्या कहूँगा कि तुम्हारा बेटा मरा हुआ पैदा हुआ है और अब वो कभी माँ नहीं बन सकती।
नहीं बेटा, अगर ऐसा हुआ तो वो सदमे में भी जा सकती है या हमेशा हमेशा के लिए कहीं कोमा में ना चली जाए, इसीलिए डॉक्टर ने उसे कुछ भी बताने से मना किया है।
नहीं माँ, मैं अनुष्का को नहीं खोना चाहता।
उनकी बातें सुनकर पायल और उमेश ने एक दूसरे की तरफ़ देखा, फिर एक फैसला लिया। पायल ने अपना एक बेटा गोद में लिया और विनय से जाकर कहने लगी, विनय, मैं भी अपनी बहन को नहीं खोना चाहती। हमने आप दोनों की सारी बातें सुन ली। मैंने जुड़वा बेटों को जन्म दिया है, इसलिए मेरा एक बेटा तुम रख लो और अनुष्का को यही कहना कि ये उसी का बेटा है। मैं गरीब ज़रूर हूँ, लेकिन दुख तो सबका बराबर ही होता है ना। मेरे बेटे की परवरिश करते समय उसे गरीब और अमीर दोनों के बारे में बताना, ताकि वो गरीबों का दुख भी समझ सके। अनुष्का होश में आ चुकी थी। उसने उनकी सारी बातें सुन ली थी। वो हाथ जोड़कर पायल के सामने रोते हुए कहने लगी, मुझे माफ़ कर दो दीदी, मैंने आपको कितना भला बुरा कहा। शायद उसी की सजा मुझे मिली है जो भगवान ने मेरा बच्चा छीन लिया।
साथ ही हमेशा के लिए माँ बनने के सुख से भी वंचित कर दिया। दीदी, आपके बेटे को अपना बेटा समझ कर पालूँगी। शायद इससे मेरे सारे पाप धुल जाए। मेरा नहीं बहन, तेरा बेटा। आज से ही तेरा बेटा है। दोनों बहनें रोते हुए एक दूसरे के गले लग गई। आज माँ की ममता ने अमीरी गरीबी के सारे फासले मिटा दिए।